नमस्कार कहुषी वाने ठाकूर आप देख रहे हैं मैन्पुरी लूस मैन्पुरी के ट्रांजिस होस्टर में प्रैसवार्ता की दौरान प्रभारी मंत्री ग्रीश यादव ने कहा कि प्रदेश के पूर मुख्य मंत्री अख्लेश यादव को देश से माफी मागनी चाहिए क् कि उन्होंने देश की सेना के जवानों को मनोवल गिराने का काम किया है देखें हमारे समभार दादा सदेदर्थी वारी के लिए पुछ मैनपरी पहुंचे प्रभारी मंत्री ग्रीस यादब के ट्रांजिस्ट ओल में पत्कारतों से बाता करते हुए बड़ा बयान दिया प्रदेश के पूर मुखमंत्री अकलेस यादब को देश से माफी मागना चाहिए क्योंकि उन्होंने देश के सेना के जवानों का मनोवल गिराने का काम किया है और बिधान परशद में लिखित में कहा है कि देश की सेना चीन से क्या मुकाबला करेगी हम इसकी गोर निंदा करते हैं जिसके लिए एकलेस यादब को माफी मागने चाहिए बिरो रिपोर्ट मैंपरी चैनला मंदियर वहां करोणों लोग दर्सन करने किसकं जाते हैं भगवान राम का और क्षिक होता है जर्शन आर पूर्स पूरा विश्वास है वहां तो मंदिर हाई है हम उसकी भव्यता परदान करना चाहते हैं और सर्वोच न्याले के आदिसाने के बाद और मुझे पूरा विश्वास है जिस तरते तथ्यों साबूतों के आधार पर मानि उस चन्याले ने निड़े किया है उस आधार पर में कह सकता हूं कि जो नेने आएगा वो राम मंदिर के पक्ष में आएगा और भव्य राम मंदिर का अधार पूरवान चल में कई जलों में अपनी रैली लेके जा रहे हैं एक पोल खोल रैली करके उन्हें नाम दिया है उसको अब देगे आप चुकि महिन पूरी कहा है इसलिए मैं बात कहता हमारी हमारी तो उन्होंने जीस तरह से देश के सेना के जमानों का मनुबल गिराने का काम किया है और उन्होंने इस बात को विधान परिशत में कहा लिखित प्रमाल है इस सेना चीन से क्या मुकाबला करेगी यह तो देश के सामने उनको माफी मंघनी चाहिए देश के सेना के जमान जो रात दिन परिश्च्पर करके इसकी आंकरी का वाह सुरक्षा उन सब की सुरक्षा कर रहे हैं, अमने प्राणों की बाजी लड़ाकर देश के स्वाम्मान और स्वाभिमान बढ़ा रहे हैं, उनके बारे में इस तरह से चिपड़ी करना, जितनी भी उसकी नेंदा की जाए, उनको देश के सामने इसकी माफि माफि मागनी चाहिए. मंती जी, हम चुनावी रेली की बात कर रहे हैं, 16 जन्पदों में उनने अपने रेली कारकरताओं को भेजा है, पोल्क होल, क्या विकास करा आज अच्छा, आपने पूछा बहुत सही पूछा, अम भी देना चाहते हैं, हम भी देना चाहते हैं, बहुत, अखिलेश यादो और बहां जी, मायवती जी